क्या बात है यहां कियो बलाए पहले अंदर आओ ओमाइग गॉड्ट एई क्या हुआ आपको किसने मारा मैंने मारा एक को इस तरह प्रोफेसर को मारता है क्या एक तु जानता है इसने क्या किया चाइना से तीन सो करोड रुपे लिये इसने ओप्रेशन रेड नाम का कोई खतरनाक मिशन है ए पताता हिआ या ऑपरेशन रेड का मतलब चाइना इंडिया से करने वाला है बायो वॉर बाइव वर मतलब? एक जमाने में देश आपस में तलवारों से लड़ते थे, उसके बाद बंदूकों से, लेकिन अब जमाना है नुक्लियर वर्क, जहां पर अपने घर में बैठे बैठे देश के देश तबाह किये जा सकते हैं। लेकिन इस बाइयो वार में बंदूग नहीं, रॉकेट भी नहीं, इस वाइरस. सिख्थ सेंचुरी में हॉंग सिंग नाम के वाइरस से चाइना में बहुत लोगों की मौध हुई थी. उसी वाइरस को फिर से बना कर इंडिया को शम्शान बनाने के लिए डॉंग ली नाम के स्पेशेलिस्ट को यहां भेजा गया है. उसने उस वाइरस को एक गली के कुट्दे में इंजेक्ट कर दिया है. अब ही यह गली का गुट्दा जब इस खंटे में यह बिमारी खाने के जरिये फैला देगा है. है, है, है! अब तक बहुत से कुट्टों में यह बिमारी फैल गई होगी. कुट्टों से इंसानों में भी यह जल्दी फैलेगी. किसी जमाने में साइंटिस्ट हर बीमारी की दवा की खोज करते हैं. अब नई-नई बीमारीों की खोज करते हैं. इस बीमारी की दवा कोई नहीं खोज सकता है. लेकिन चाइना में इस दवा की खोज हो चुकी है. सोला सों सालों पहले बोधी धर्मन नामक एक महान बुरुष के नुस्खे के जरिये अब इस बीमारी से सिर्फ साथ दिनों में हमारी आबादी में से तीस लाख लोग मारे जाएंगे और हमारा देश इस बीमारी की दवा के लिए लाचार हो जाएगा चाइना तब अपनी दवा का एलान करेगा और उस दवा के बदले चाइना भारत से अपनी सारी मांगे मनवा लेगा और यही है वो बायो वार तो तुम सुधा के पीछे क्यों बढ़े थे? आज से तीन महीने पहले सुधा की थीसिस को मैंने चाइना भेजा था बोधी धर्मन के DNA रिसेर्च से चाइनीज दंग रह गए अगर बोधी धर्मन के खाबलियत और शक्तियां किसी में वापस आ गई तो भारत इस बिमारी की दवा बना लेगा उसी को रोकने के लिए तुम्हें और सुधा को वो मारना चाहते है अच्छा तो ये गेम है पैसे के लिए देश को बैश दिया पहले ही देश में नकली डॉक्टर नकली दवाईया है अब नहीं बीमारी भी प्यादा कर दी सली ये बीमारी तेरे परिवार को हो गई तो अर्वेंद वन सेकंड वन